तो चलिए आईए स्टार्ट करते हैं हम बहुत सिंपल देखो सेलरी वाले कुश्चन को करने में न टाइम लग रहा था प्रोविजन याद है फिर भी कम से कम 10 मिनट ले रहे थे हाउस प्रोपर्टी के कुश्चन को करने में प्रोविजन कम थे लेकिन उसमें भी मैं प्रोविजन होगा लेकिन सिर्फ दो लाइन के अंदर आंसर निकलता है इसका सिर्फ दो लाइन में कैसे कैपिटल का मतलब यहाँ पे कैपिटल का मतलब इस चेप्टर में देखो हर जगा कैपिटल का मतलब होता है अलग-अलग इस चेप्टर में इंकम टेक्स में बोला ज से और ज्यादा से ज्यादा हमारे सवाल में यूज होने वाला है लेंड एंड बिल्डिंग ठीक है और मैं सिंपल सी बात करूं क्यापिटल को फिक्स असेट बोलू ना तो थोड़ा सा कहना गलत होगा मेरे हिसाब से मैं इसको क्यापिटल का मतलब that is assets बस यानि और gain का मतलब होता है सर profit आपको ग्यारवी क्लास में पढ़ाये जाता है ये gain लेकिन उस टाइम पे इतनी बाते समझ में नहीं आती सर gain का मतलब क्या है ग्यारवी क्लास के अंदर बताया जाता है एक्जाम में question भी आता है profit और gain में difference या profit और gain को explain करिए देखिए एक होता है day to day business regular business सबजी वाला है डेली आलू प्याज ला रहा है आलू प्याज बेच रहा है gain sorry profit उसको क्या बोलता है profit और ऐसा income जो कि हमारे daily basis में नहीं है कभी कभी हो जाता है उसको बोला जाता है हमारा gain बस यह फरक है तो sir business के अंदर assets हर रोज नहीं बेचा जाता यानि अपने personal life में भी कोई assets daily नहीं बेचा जाता मकान खरीदा 10-15 साल कई तो 100 साल भी बेच रहे हैं बहाँ बहुत बात बेचते हैं तो वो तो बोला गया assets को assets पे profit सर assets पे profit कब होगा हमारा simple सी बात है assets पे profit कैसे होगा मान लेते हैं कि मैंने एक building for example मैं ले लेता हूँ example मैंने एक building बिल्डिंग खरीदा था मैंने मान लेते हैं 50 लाक का इसको मैंने sold कर दिया sold कर दिया मान लेते हैं मैंने 60 लाक रुपए का तो मैं एक सवाल आप से पूछूना तो लगेगा यह क्या सवाल है कि बताओ इस building पे मेरा profit कितना हुआ दस लाक रुपए का profit दस लाक रुपए का इसी को मैं profit ना बोल के मैं क्या कर दूँगा गेन कितने का और इसी को गेन ना बोल के मैं बोल दूँगा कौन सा गेन है यानि assets के उपर हुआ जो profit है उसे बोला गया capital gain तो सर हमारा सवाल कितना भी बड़ा हो निकालना capital gain है तो क्या करेंगे जितने के assets खरीदा और जितने का बेच दिया दोनों का difference यानि यहाँ पे दे वो तो आपको मैंने बस overview दिया है तो capital gain यही चेप्टर है और इसी के provision को पढ़ना है लेकिन इसके अंदर सबसे ज्यादा जो टेक्स चोरी होता ने यहीं पर होता है इसके अंदर capital gain के अंदर अगर मैं simple सी बात करूं तो capital gain के अंदर जो tax लगता है ना कि मैं example ले रहा हूं और यहां पर कमाई भी मोटी होती है क्योंकि घर खरीदा अगर मैं बोलू आज से 20 साल पहले आपने घर खरीदा हो का शायद 10,000 रुपे का और आज की डेट पर उसकी 50 लाख रुपे कीमत है ऐसा पॉसिबल है या नहीं है हो सकते हैं तो यहां पर प्रॉफिट कितना अगे 49,000,000 अब 49,000,000 के उपर सीधा आपको 20% का टेक्स देना प्लस में हाई रेजुकेशन साइस वगेरा ठीक है ना तो चैप्टर का पहले थीम समझो कि हम इसमें सीखने वाले है कि किसी भी एसेट को बेचा जाए तो उससे जो प्रॉफिट अराइज होगा that is chargeable under the head of capital gain लेकिन आप सबसे बड़ी समस्या सबसे बड़ी problem आ जाती है सर assets की बात आपने करी है तो क्या cash हमारा assets है है क्या इसको बेच सकते हैं आप बोल रहे है assets बेचो सर क्या debtor को बेचा जा सकता है तो अब हमें समझना होगा कि कौन से ऐसे specific assets है जिसको बेचने पर capital gain लगेगा जैसे मैं बात करता हूँ अब कोई भी हो चाहे businessman हो चाहे normal person हो ऐसा क्या assets बेचे उसे किसको हम assets मानेंगे कि इसको नहीं मानेंगे आपका mobile phone भी एक assets है उसको बेच सकते हो सकता है 10,000 का mobile phone आपने 12,000 रुपे में बेच दिया यहां भी तो profit कमाया क्या इस पर capital gain लगेगा तो बोला law ने बोला कि अगर यह आपका capital assets है तो capital gain लगेगा इसका मतलब सर यानि पहले हमें यह definition क्लियर करना होगा कि what is the capital assets अगर law कहता है कि भाईया यह mobile phone capital assets का part ही नहीं है तो आप उसे बेच रहे हैं तो क्या उसके उपर arise होगा capital gain तो हम समझेंगे सबसे पहले इस section में हमारा यहां पे section जो chargeable होता है वो section 45 से start हो जाता है चार्जि का यहां पर 45 से start हो जाता है तो हमना पहले definition देखेंगे definition के बाद एक-एक definition को जैसे वहां पर भी आप याद करो income from house property में income from house property के अंदर आपने अगर section 22 के एक-एक line को clear कर लिया हो तो chapter खतम हो जाता है कहता है कि house property के अंदर chargeable net annual value के उपर होगा after deduction 24 और उसके बाद आपका सारे बात है उसी में लिखा हुआ है ऐसे section देखेंगे फिर हमें एक-एक बात clear हो जाएगा एक बार schedule दुबारा बता देना प्लीज मैं last में एक बार फिर से explain कर दूँँगा chapter जैसे ही होगा मैं दुबारा बता दूँगा ठीक है काफी बच्चे पूछ रहे हैं तो मैं simple सी बात है कल morning में house property का doubt लूँगा 11.30 मैं दुबारा बता दूँगा आपको चलिए आगे हम बात करते है सर किसका chargeability का आपके सामने chargeability है और एक चीज़ ध्यान रखना ये जो section है ये law के अंदर लिखा हुआ है दुनिया के किसी भी किताब में उठा लो बाते यही लिखियोगे इसके अलावा कुछ नहीं लिख सकते क्योंकि law को हम change नहीं कर सकते हाँ थोड़े आसान लेंगविज में लेकिन ये maximum basis of charges समझते है क्या कहता है कहता है एनी ध्यान देना यहाँ एनी profit और गेन अराइजिंग फ्राम ट्रांसफर सर एनी प्राफिट और गेन अराइजिंग फ्राम ट्रांसफर सर वोट ट्रांसफर किस ट्रांसफर की बात चल रहे है मैं अंडरलाइन भी कर रहा हूं सर ये ट्रांसफर कि कोई भी profit का मतलब सर बोलने का मतलब क्या इस definition के अंदर profit से profit का मतलब है आपने 10 लाख रुपे का समान आपने 12 लाख रुपे में बेच दिया ये आपने purchase किया था और आपने बेचा 12 लाख रुपे का तो ये क्या होग profit हो या फिर कोई भी gain हो arise का मतलब होना क्या इस वाले transaction में हमें profit arise हुआ है जी सर दो लाख रुपे का profit arise हुआ है तो इस दो लाख को बोल रहा है arise हुआ हो लेकिन बेचने के बाद transfer का मतलब सर यहाँ पे है transfer का मतलब है यहाँ पे sold बेचना word sales word का इस्तिमाल नहीं होगा law के अंदर बोलता है कि sale नहीं करेंगे यहाँ एक सब्द इस्तिमाल करेंगे हैं जिसको बोलेंगा transfer तो जब कभी भी transfer word आएगा तो समझ जाना यह किसकी बात कर रहा है बेचने की तो बोला गया profit यह गेन अराइज हो कहां से transfer of आगे क्या कहता है सर किस चीज को सर सिर्फ capital assets को transfer करोगे तब आपका अगर कोई profit arise होगा तब ही आपका capital gain होगा तो यहाँ पर समझने वाली बात है कौन सी चीज ट्रांसफर मानेंगे पिता जी ने अपने बेटे को अपना घर दे दिया क्या यह बेचा हुआ माना जाएगा यह नहीं माना जाएगा लेकिन घर तो गया ठीक है ना तो बहुत सारी चीजे ऐसी चीजे हैं जो कि आपको लगेगा कि यह चीज दी जा रही है लेकिन actual में वो उसको दिया नहीं जाएगा तो हमें transfer को भी अच्छे से समझना है capital assets में बताया है भाई cash भी है, debtor भी है, BR भी है, stock भी है तो यह सभी क्या capital assets है नहीं capital assets में आपको समझना होगा कि कौन कौन से आएंगे part कहता है affected in the previous year ऐसा कुछ भी previous year में होता है first class जब लिया था तो हमने detail में देखा था, तो कोई दिक्कत नहीं है अभी आप समझे सिर्फ previous year जब law में यहां income tax के अंदर जब previous year कहा जाएगा तो इसका मतलब होगा जिस साल हम income tax निकालेंगे उसको बोला जा रहा है previous year, सीधी सी बात है, ठीक है shall be chargeable, chargeable का मतलब tax लगेगा to tax under the head of capital gain, यानि सर, capital gain लगने के लिए कुछ condition है एक तो profit होना जरूरी है, एक transfer होना जरूरी है और एक capital assets होना जरूरी है, अगर यह तीनों बाते दिखा, तभी capital gain चार्ज हो सकता है एक तो क्या होना जरूरी है, number one, profit या gain, सर, number two, transfer होगा तभी हो सकता है number three, क्या transfer करोगे, capital gain, और यह calculation कब करोगे, previous year के अंदर और तब capital under the head of house property आएगा बच्चे बूच रहे हैं, सर, late join हो रहे हैं, और बोल रहे हैं, सर, transfer का मतलब अब जी, transfer का मतलब sold होता है, sales होता है, और कोई चीज है ने, इसके अंदर इतनी बड़ी बात कहता है, and shall be deemed, मान लिया जाएगा income, the previous year, which is transfer in place, such capital gain exempted, बोलता है, भीया, जै, capital gain होता है न, तो ऐसा नहीं है, कि आपने दस, दो लाख रुपए आपकी कमाई हो गई, सरकार ने कुछ जगह पर फिर से आपको benefit दिया है, कि दो लाख की कमाई हुई, आपने बोला, सर, मेरे साथ देखो क्या दिक्कत हुई, और कैसा रहा, दिक्कत ये हुआ, कि मैं जो हूँ, वो एक ऐसे जगह पर रह रहा था, जो इस साइड भी मेरे घर के पडोस में भी वो ऐसे इनसान रह रहे थे, जो डेली लड़ाई जग करा, तो मेरे पास एकी option बसता कि यहां से बीच के निकलो, मानता हूँ कि बहुत पहले की जमीन थी, लेकिन कुछ लोग आस-पास बस गये, तो बहुत लोग ऐसा करते हैं, बच्चे के लिए थोड़ा environment चींज हो जाते हैं, तो उन्होंने क्या करा, उस घर को वहां से बीच और फिर से उसने एक नया घर एक अच्छे से लोकैलिटी में ले लिया, उसका purpose यह नहीं था, कि हम यहां पे पैसा कमाएं, उसका purpose क्या था, कि हम अपने society को change करें, अगर इस पे भी सरकार text लगाने लग जाए तो यह तो बोला जागा गलत हो रहा है हमारे साथ, तो government ने ब नहीं भी 10 लाक रुपे का घर ले लिया, तो हम क्या करेंगे, आपसे income tax नहीं लेने वाले, हम यहां से minus कर देंगे 10 लाक रुपे और आपका taxable income क्या कर देंगे, 0 कर देंगे, यह 2 लाक रुपे कमाया है तो 2 लाक 0 कर देंगे, तो सर ऐसा कौन-कौन से activity है जो हमें minus करने द 54EE, 54F, 54G, GAGB और इसके बाद भी 54EE आ गया, हाँ ठीक है, GAGB इतने सारे, सर यह इतने सारे section क्या है, जैसे for example 54 में बोला गया घर बेचो और खरीदो तब हम बताएंगे कैसे आपको benefit मिलेगा, 54B में बोला गया आगर आप agriculture काम कर रहे हो, खेती वगरा कर रहे हो तो उसके लि इसको पूरा detail में पढ़ेंगे, सर इस वाले section से, इन section से तै है, पक्का है कि इसमें से कोई भी section 6 नमर का आएगा paper में, fixed है कि आएगा theory, तो मैं इस पूरे theory को करवा हूँ, ऐसा नहीं और जब आप इसे पढ़ लोगे, कोई ज़रत नहीं पढ़े कि आपको याद करने का आ समझ में आ जाएगा कि सर क्या होता है, ठीक है ना, बहुत सिंपल तरीके से है, तो यानि सर यहां तक पहले बास समझ में आया, क्या कहता है कि capital gain हम किस पे लेंगे, कोई भी assets जब transfer करोगे, कौन सा asset transfer करोगे और उससे जब profit होगा, लेकिन profit होने के बास सीधा हम capital gain नहीं ले लेंगे, टेक्स लेंगे, यानि सर हमें 54 भी समझना पड़ेगा, capital assets क्या है वो भी समझना पड़ेगा, transfer क्या है वो भी समझना पड़ेगा, इसके बाद कहता है the following essential condition, वही condition जो मैंने उपर mark कर दिया, यह अलग से लिखा, there must be condition होना चीए, capital assets must be transfer होना चीए, there must be profit and gain which taken capital gain औ और such capital gains should be not exempted under the asset capital gain exempted नहीं होना चाहिए, तब taxable होगा, तो सीधी सी बात है सर, capital gain लगाने के लिए क्या condition है, assets होना चाहिए, वो भी कौन सा capital assets हो, उस assets को बेचना भी जरूरी है, यानि transfer भी करना जरूरी है, और वहां से क्या होना चाहिए सर, profit भी होना चाहिए, जब यह स ठीक है, बच्चों का hand raise आ रहा है भी मैं किसी का भी hand raise नहीं लूँगा, मैं last में option दूँगा, पहले मुझे अपना, जो भी जिसका भी आ रहा है query doubt, तो पहले आप comment में लिख दीजे, मैं देख के उसी का साथ साथ जवाब देता रहूँगा, भी time नहीं है कि मैं hand raise लूँ क्योंकि मुझे कुछ definition और कुछ explain भी करना है, ठीक है, clear है यहां तक, पहले यह definition देख लिजिए, समझ में आ गया, section 45 देख लिजिए, clear है, यहां पर मोटी मोटी देखा जाए, इसको निकाल लूँ ना अगर निचोड के मैं, तो इसके अंदर बात समझ में आता है sir, assets को ब उसके लिए सबसे पहले हम क्या समझेंगे sir, what is the capital assets, पहले यह समझ लेंगे हम, उसके बाद फिर हम समझेंगे, के भीया, transfer क्या होता है, ठीक है, उसके बाद फिर हम capital gain कैसे निकाला जाएगा, वो देख लेंगे, sir, D point, क्या झाला, जान के लिए, भीया, बात समझे मग members के लिएक लेंगे, उसके लेंगे, वो देख, जाएगार कि लिएक लेंगे एम उद्वेदित झाल झाल हाँ जी मुझे पता है वोइस नहीं आ रही है मैंने वोइस म्यूट किया था पहले आप पढ़ लिजे बच्चा कहता है सर डी बता दीजे डी पॉइंट क्या है और डी समझ में नहीं आ रहा था डी बता दीजे तो डी पॉइंट क्या कहता है पहले डी कहता है सच कैपिटल ग गाउं के अंदर अगर खेती करते हो वो जमीन है अगर गाउं की खेती वाली जमीन को आप खरीद बेच करते हैं और वहां से मुनाफ़ा कमाओगे तो तो उसके उपर capital gain नहीं लगेगा भी exempted under the 54 section not taxable ठीक है सर हम क्या कैस सीखेंगे इसके अंदर number one हम सबसे पहले समझेंगे what is the capital asset दूसरे numbers पे समझेंगे सर एसेट समझत हो गया लेकिन कितने type के हैं ये type of capital asset तो चलिए capital assets के बारे में definition में क्या कहा गया हम simple सा पहले मैं पढ़ देता हूँ मैं समझा देता हूँ कुछ चीजे क्या capital assets है और क्या नहीं है law कहता है सर अगर हम बताए capital assets को तो सर लौ क्या कहता है capital assets के बारे में कि any kind of any kind of assets सर मतलब any kind of assets मतलब whether connected to the business or not whether connected to the business or not एक तो ये simple सी word है मैं ये सारी चीजे आपको लिखा हुआ दे दूँगा लिखने की जुरत नहीं है तो सबसे पहले क्या कहता है के सर capital assets वो है किसी भी तरीके का assets किसी भी तरीके का assets और in fact assets की जगह पे lawmaker ने जो कानून बना रहे थे तो उन्होंने word यूज कर लिया assets की जगह का पे क्या word यूज कर लिया उन्होंने बोला कोई भी property हो any kind of property चाहे वो business के लिए इस्तमाल हो रहा हो चाहे business के लिए इस्तमाल ना हो रहा हो उसे capital assets बोलेंगे लेकिन इस definition को बोलने के बाद तो कुछ बसता ही नहीं है बोला रुख जाओ अभी थोड़ा और explain करते हैं अब आपके दिमाग में आ रहा होगा capital assets दो तरीके के होंगे सर कौन से capital assets lawmaker ने जब ये law लिखा जा रहा था तो उन्होंने बोला था आप ध्यान थोड़ा सा मैं और clarity कर दूँ कि हम ना capital assets को दो तरीके का मान लेंगे सर कौन सा सर capital assets यहां पर बोला गया दो तरीके का होगा long term short term नहीं बोला एक ऐसा capital assets जिसको उठाके एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जा सकता जैसे यह mobile phone मैं ले जाओंगा और एक ऐसा assets हो सकता जिसको एक जगह से दूसरे जगह पर ले जाया एक हो गया उसको बोलते हैं जो एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जाता है ना उसको बोलते ह है एक है हमारा immovable भी कि बोला भाया जो है न इसके अंदर समस्या है इसमोबस को समस्या इन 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 जाए को भी वी बिजनस से connected हो चाहे ना connected हो कोई भी हो एनी इमूबेबल एसेट्स हो सर ये तो आपका capital gain लगेगा इसके उपर तो capital gain लगेगा पहली condition अब इमूबेबल के इंदर बोला भीया मैं तो अपने शर्ट को भी assets मानता हूं तो क्या मैं शर्ट्स अगर बेच देता हूं तो क्या इसके उपर भी capital gain लगेगा मैं अपने watch को भी मान रहा हूं अपने phone को भी मान रहा हूं मतला मैं बहुत सारी चीजों को अगर मैं बोलता है कि चाहे business से connected हो चाहे ना connected हो तो मैं वह बाते business के अंदर यूज हो रहा होगा बिजनस से related होगा ठीक है ना एक होगा जो बिजनस से जो अगर प्रस्नल है तो उसके ऊपर क्यापिटल गेन क्या होना चाहिए नहीं लगेगा जब यह बोला गया नहीं नहीं लगा तो देखा गया लोग वागों ने गोल्ड हजार रुपे तोला का लेकर पचास हजार रुपे तोले में बेचना चालू कर रहे थे गोल्ड तो बहुत जल्दी अप्रिशेट भी हो जाता है दो तीन साल में कम से कम बढ़ जाता है तो और गोल्ड मूवेबल है यह मूवेबल है मैंने बोला भीया मैंने चेन पहन रखी है या मिर पास रिंग है सोने की या डायमेंड की मैंने इसको बेच दिया है लोग आप कह रुटेन का भीरिया तो बोला इसके अंदर आप exception डालेंगे हम आपने बेच लिया मैंने बोला कोई भी आपका personal assets है उसके उपर हम capital gain नहीं लेंगे except अगर ये personal assets है और मूवेबल भी है तो हम आपसे capital gain calculate करेंगे इसे हम capital assets मानेंगे जैसे बोला गया gold jewelry कोई भी बोल सकते हो साथ के साथ बोला गया आपका कोई ऐसी महंगी चीज़े जैसे painting painting क्या होता है painting बहुत लोगी बहुत महंगी महंगी बिख जाती है painting को रखा गया, art रखा गया drawing रखा गया, तो archaeological collection जो की बहुत पुरानी पुरानी चीज़े आपने रखा है, वो बहुत महंगी बेख जाती है, तो उन चीज़ों को बोला गया, सर वो personal में अगर ऐसा कुछ हुआ ना तो वो उस पर हम क्या करेंगे, आप से taxable ले लेंगे इसके बाद capital assets shares को बोला गया, कि जितने भी shares है, वो भी हमारे capital assets की बात, अभी हम मोटी-मोटी बाते करते हैं, इन सभी को मैं दिखाऊंगा सर, capital assets कोन सा होता है, हर एक तरीके का property, कोई भी property हो capital assets होता है, चाहे वो business के लिए use हो रहा हो और ज्यादा explain करने के लिए क्या करा, सर यह दो तरीके का हो सकता, यह movable या immovable है, तो सोचना ही नहीं है भाईया, capital assets है, भाईया, तो घर बन अपने लिए use कर रहा है, चाहे, company के लिए use कर रहा है, movable है, तो अगर company के लिए use हो रहा है, business के लिए use हो रहा है, तब तो सर, वो capital assets है, लेकिन personal के लिए है, तो capital assets, लेकिन सर, कुछ exception case है के, उसके अंदर capital assets माना जाएगा, यानि अब देखो, double exception लग रहा है, जब law को हम पढ़ते हैं, तो confusion हो जाती है, पहले बोला गया सारा का सारा property, जो है वो capital assets है, बोला गया, अब कुछ detail, इसमें से इसको हम capital assets नहीं बोलेंगे, ये exception है, उसके बाद बोला गया, इस exception के भी exception है, कि इसको capital assets बोल दिया जाएगा, तो बड़ी simple सी चीज है, capital assets को हम ध्यान से देखें, तो capital assets किसे बोला जाएगा, तो फटा-फट देखें, कुछ ये चार्ट है, जहाँ पे 2.14, section 2.14, ये हमें define करता है, sir, what is the capital assets? आप सभी के 10 ये ये चार्ट already incorporated है, section 2, subsection 14 में define है capital assets किसे बोला जाएगा, कहता है capital assets, देखो, जो definition law में मैंने as a tease लिखा है, इसके अंदर मैंने कोई बदलाव करने की कोशिस नहीं करी, बस इसको थोड़ा सा easy करने की कोशिस करी, कि आपको समझ में आ जाए, क्या कहता है sir, कहता है capital assets, वो assets है, means property, any kind of held for SSC, whether to connected or his business or profession or not, मैं वही बाते इतनी देट से बोले जा रहा हूं, बोले जा रहा हूं, तो मैंने सुझा चार्ट दिखाने से पहले, आपको पहले बाते समझा जेते हैं, तो फिर ये सब क्या रहा जाएगा, समझ में आने लगेगा, ठीक है, हाँ tangible, intangible भी बच्चे बोल रहे हैं, जो एक जगह से दूसरे जगह जा सकता, जैसे डिबेंचर और शेर, उसे circulating शेर बोलते हैं, circulating assets बोलते हैं, जैसे ले भाई, मेरा share तू ले ले, है तो assets, share दे दिया, तो circulating में आ जाता है, ठीक है, यानि सर यहाँ पर circulating से related है, कि यहाँ पर share वगएरा भी count हो जाता है, वैसे security बोलते हैं, तो वो count हो गया, तो पहले इस definition को देखिए, कि बोला गया, कि भाईया, any kind of property held by the SSC, held का मतलब जो SSC के पास है, चाहे उसके business से connected है, चाहे उसके business से connected, उसे हम क्या बोलेंगे, capital assets बोलेंगे, और capital assets के अंदर include होता है, चाहे वो movable हो, चाहे वो immovable हो, चाहे tangible हो, चाहे intangible हो, चाहे circulating हो, अब इसको define करने के लिए बोला गया, सर, immovable क्या होता है, all type of movable property, कोई भी हो, all type of movable property, whether for the business or personal, जैसे कि house, factory, land, go down, सर, इसके उपर capital, ये capital asset है, ये क्या है सर, समझ में आए, ये क्या है हमारा, तो यही मैं पीछे भी बता रहा था, कोई भी हमारा immovable है, तो capital assets है, चाहे business के लिए हो, चाहे personal हो, अब आ जाते हैं, दूसरे aspect में कौन सा, movable, movable की बात करें, तो एक तो होगा, किस purpose के लिए, और एक होगा, कहा गया, business purpose में, any kind of movable assets, किसी भी तरीके का, movable assets, part of capital assets, जैसे, अगर आप business के अंदर, business के अंदर, अगर कोई भी, movable assets हुआ, तो उसे हम मान लेंगे, जैसे, business के अंदर, अगर उन्हेंने, laptop बेच दिया ना, जैसे business में, laptop पुराना हो जाता है, उन्होंने बेचा, तो वहाँ capital gain, calculate होगा, लेकिन आप अपना, personal laptop बेचेंगे, तो calculate, नहीं होगा, उन्होंने अपना, AC उठा के बेच दिया, तो capital gain, लगेगा, प्रसनल बेच दिया तो नहीं लगेगा, उन्होंने कार बेच दिया तो लगेगा, आप बेच ओगे तो, तो वो लगे है भई, जो business से connected है, वो तो capital asset है, जैसे air condition, laptop, car, machinery, तो that is, क्या है हमारा ये, capital asset, लेकिन अगर personal हुआ, तो all type of movable assets, are not part of capital assets, law ने कह दिया, भई याप personal assets, अगर movable है, तो capital assets नहीं मानेंगे, except इन चीजों को छोड़ करके, क्या क्या सार, jewelry, jewelry में क्या आ जाता है, सारे के सारे आभूशन आ जाते हैं, आपके चाहे diamond का हो, चाहे silver का हो, चाहे आपका gold का हो, सार आ जाएगा, jewelry के अंदर, ठीक है, इसके बाद बोला गया, jewelry के बाद, drawing, आपके paintings, drawing, आपके movable assets है, वो personal है, लेकिन आपने उसे बेच दिया, जैसे कि मैं painter की बात करूँ, तो कुछ बहुत बड़े ऐसे painter है, painting समझ में आए चाहे नहीं है, उनकी painting महें की बिक्त जाती है, उनके नाम पे, ठीक है, तो वो, sculpture क्या होते हैं, जैसे sculpture का मतलब होता है, बहुत पुरानी चीज़े, ये basically क्या होता है, जैसे मानलो किसी के पास, dinosaur का, कुछ मानले लेते हैं, sculpture मतलब उसका कोई खंकाल वगएरा मिल जाता है, ये genuine dinosaur का है, तो करोड़ों और वो में बेच सकते हैं, तो क्योंकि बहुत सारे लोगों को सौख होता है, जैसे मैं बात करूँ, तो विजय मालिया जो थे, थोड़े सौखीन किसम के इंसान थे वो, उन्होंने क्या करा था, कि एक तलवार, टीपू सुल्टान की तलवार थी, वो 6,000 करोड रुपे में खरीदा था, 6,000 करोड का टीपू सुल्टान की तलवार, 6,000 करोड या बहुत expensive 700 करोड या 600 करोड एक्जेक्ट निया, खरीदा था, आप गूगल करके देखो के तो पता चल जाएगा, तो वो देखा के लेके आ गए उसको, ठीक है न, इंग्लेंड से उन्होंने खरीदा था, तो ऐसे स्क्लप्चर का मतलब होता है, धाचे, कंकाल वगएरा जिसे हम बोलते हैं, वो चीजे, आपका ऐसे आर्की लॉजिकल कलेक्शन, पुरानी चीजे जो आपके पास पड़े हुए हैं, वो पुरानी चीजे आर्की लॉजिकल कलेक्शन में क्या होता है, नूट, आप देखोगे ना लाल के लिए पे जाओ, और बोलो के दस पैसे कितने का मिलेगा, वो बोलेगा, भी है, 100 रुपे का देंगा, 10 पैसा, क्योंकि 10 पैसे आपने देखे नहीं है, और आप कुछ लोगों को आदत होती है, कि उस 10 पैसे को संभाल के रखेंगे, कि यह 10 पैसा है, आपने 1 पैसा, 2 पैसा भी नहीं देखा होगा, लेकिन क्या यह 1 पैसा, 2 पैसा, 10 पैसा था, कुछ बच्चों को तो लगएगा, पता नहीं की बात कर रहे हैं, यह एक्जिस्टेंस में था, आप गूगल है, तो पिक्चर बगर है, तो देख सकते हो, यहाँ नियर भाई बोलू, तो लाल किले में जाईए, लाल के लिए पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जो पुराने करंसी को लेके बैठे हुए हैं, और उसको करते हैं, आप महाँ पे जाईए, 500 रुपे का जो नोट बंदी में हो गया था, बंदो आपको 500 रुपे में नहीं मिलेगा, वो साइध 1000 ये 1200 रुपे में बिक रहा होगा, तो जिन्होंने उस टाइम पे फेक दिया, वो तो बेवकूफ थे, अब उसकी कीमत क्या हो गई है, बढ़ गई है, तो वो क्या है, आर्की लॉजिकल कलेक्श, बिल्कुल आप जाईए, बोले पुराने नोट्स चाहिए मुझे, वो मिलेगा आपको 500 रुपे का, लेकिन 500 में वो बहंगा मिलेगा अब आपको, हाँ वो होता है, आपके पास कई वाल गवर्मेंट भी निकालते हैं, कि इस सिरीज के नोट किसी के पास है, तो उसे इतने पैसे दिये जाएंगे, गवर्मेंट भी कहते हैं, यह सिरीज वाले नोट लिया, तो वो हो जाएगा, तो उस पर नहीं जाते हैं, बस हमारा मेन आर्की लॉजिकल कलेक्शन, पुरानी चीजे, जैसे पांच रुपे का, जैसे कोईन है, मेरे पास भी है, 5 रुपे का पहले, अभी तो इतना सो कोईन होता है, पहले इतना बड़ा कोईन हुआ करता था, तो वो महेंगा भी किएगा, एनि पेंटिंग, सर, पेंटिंग और ड्रॉइंग में क्या फ़रक है, painting brush से बनाए जाता है, drawing pencil से बनाए जाता है any work art, आपका कोई handcraft art हो आपने कोई बुनाई वगरा किया हो इस तरीका कोई आपका handcraft से art हो तो वो तो बोला गया, यह जो हम आपको बता रहें न A, B, C, D, E, F तक यानि 6 बातें, यह 6 बातें personal हुआ, तब भी capital assets के category में माना जाएगा, बाकी कुछ भी है, वो नहीं है बस यह 6 बातें ही रखा, तो यानि बताओ personal car क्या आएगा, नहीं आएगा, लेकिन antique car हुआ, तो आजाएगा न, antique का मतलब क्या हो गया कि पहले के time पर unique रखा हुआ है, कुछ लोगों को trade, capital assets में stock in trade नहीं माना जाएगा, यानि जैसे कि मान लो एक property dealer है, वो भी तो मकान खरीद और बेच रहा है, लेकिन property dealer के लिए वो मकान एक stock के तरीके से है, वो 10 मकान daily खरीता है, 10 मकान daily बेच देता है, उसका काम ही यह है, तो अगर कोई अपने वेपार में stock के तरीके से, किसी भी तरीके का assets यूज़ कर रहा हो, वो capital assets नहीं होगा, अब सुनार की बात कर लेतने, goldsmith की बात कर लो, जितने भी jewelry shop वाले, वो तो daily 5 किलो सो ना खरीते, 5 किलो बेच रहे हैं, लेकिन वो उसका क्या है, business, और वो gold उसके लिए क्या है, stock है, लेकिन आपके लिए क्या है, capital assets है, ठीक है न, तो यहाँ पर क्या कहा गया, कि any stock, आपका rural, rural agriculture land, जो गाउं के, ग्रामिन के, जो जमीन है, उसको माना जाएगा, आपका कौन सा, सर, इसे भी capital assets category में, नहीं माना जाएगा, क्या कहता है, capital asset does not include, यह तो capital assets है नहीं सर, यह सारी बाते हैं, लेकिन आप कहोगे सर, gold, gold यहाँ पर आ जाएगा, business purpose के लिए है, current assets है, stock है, तो नहीं, पहली मना कर दियागे, कि इनको भी आप capital assets नहीं मानेंगे, चाहे आपका हो, 6% gold bond, government क्या करता है, gold bond का मतलब है, government बहुत time पर कुछ ऐसे, ऐसे assets निकालती है, जिसके ओपर government कहती है, यह tax free है, इसमें पैसा लगाईए, वो tax free है, तो उसमें से हमारा, जो 1977 में issue किया गया था, 6.5% gold bond, वो भी आपका tax free है, 7% 1980 में किया गया था, national defense bond भी किया गया था, 1980 में, special bearer bond 1991 में किया गया था, gold deposit आपका या gold deposit scheme 1999 में, कुछ bond निकाले गये थे, government के दुआरा इन जगे पे, तो वो, सर बड़ी basic सी बात है, बड़ी simple सी बात है, अगर छोटी इसी बात बोलू, तो जो मैं पहले बाते बता रहा था, वो सारे के सारे यही चीजे लिखी हुई है, कि sir, capital assets वो है, जो कि आपका movable हो, चाहे, immovable, movable में बस आपको ध्यान रखना है, प्रसनल में 6 बाते तो capital assets हो जाएगी, बाकि कोई भी capital assets नहीं होगी, और business से connected में ध्यान रखना है कि stock वगेरा ना हो, agriculture land ना हो, और ये bond ना हो, इनको हमने capital assets के category से क्या कर रखा है, बाहर करा हुआ है, तो ये overall definition किसका है, sir, हमारा capital assets का, इसी definition को book के अंदर ना पूरा एक ऐसा लिखा हुआ है, पूरा एक paragraph format के अंदर, उसी को मैंने क्या करा है, paragraph format को तोड़ तोड़ के chart बना दिया, so that आपको पूरी picture clear हो, बाकि जब practical question करेंगे, तो वहाँ पे capital assets का कोई लिना दिना नहीं रहेगा, आपको ऐसा नहीं देखना के भईया, यह कौन सा घर है, वो बोलेगा, एक जमीन खरीदा, एक मकान था, बेचा खरीदा, तो practical question में इसका इतना impact नहीं आएगा, लेकिन हाँ, थियोरी पूछा जा सकता है, what do you mean by the capital assets, capital assets क्या होता है, यह बता दीजिए, तो वहाँ पे पूछा जा सकता है, सर अगला point पढ़ेंगे हम, क्या पढ़ेंगे हम, कि सर capital assets तो होई गया, पहले यहां तक बताईए हर किसी को clear capital assets, हर किसी बच्चे को clear capital assets, किसी को doubt है तो अब एक बार पूछ लीजिए, है किसी बचला पे बार पूछ आया ऑ्क पूछा है, सर अजिन MICHAEL किसी किसी को कर दो आउता ठाप्यन और रámर पूला । पित्या को थे こर को róż मौबनाने हстве भीजिए,